हलो दोस्तों आज की वीडियो मैं आपको Amazon Prime Day Sale के बारे मैं बताऊँगा और यह बताऊँगा यह सेल कब स्टार्ट होगी एक्सपेक्टेड डेट बताऊँगा इस सेल डी में पिछले साल इस सेल की डेट अनाउंस 28 जून को हो गई थी और यह सेल 15 और 16 जुलाई को लाइव होई थी पिछले साल और आपको मैं बता दूँँ आपको पिछले साल आइसे बेंक और एजब बेंक की कार्ट बर आपको डिसकाउंट देखने को मिला था पिछले साल जादा iPhone पर आपको ओफर देखने को नहीं मिले था ओनली iPhone ठैटिंग पर ओफर देखनों को मिला था पिछली सेल में आपको iPhone 13 और बात करते हैं इस Sail में कौन सा iPhone के स्प्राइजिंग पर मिलेगा क्या इसकी एक्सपेक्टेट रहेगी सबसे पहले iPhone 13 की बात करते हैं आपको iPhone 13 की बात करते हैं आइफॉन 14 की बात करते हैं या ऐसा भी हो सकता, इस sale में आपको iPhone 15 पर कोई भी offer देखने को ना मिले, अगर आप इस sale में कोई भी Amazon product purchase करते हैं, तो उन पर आपको क्वाफी अच्छा discount और offer देखने को मिलता है, अब बात करते हैं, आपको इस sale में iPhone लेना चाहिए, या फिर नहीं, अगर आपके budget में कोई iPhone आता है और जो आप iPhone लेना चाहिए, आपको इस sale में iPhone ले लेना चाहिए, नहीं तो मेरे साब से आपको बेट करना चाहिए Big Million Day Sale का, 51-52,000 के आसपास मिल जाएगा, तो आपको अब decide करना है, आपको iPhone इस sale में लेना है, या फिर Big Million Day Sale का बेट करना है, और इस साल ये sale 15 जुलाई से 20 जुलाई के बीच में start होगी, तभी आपको offer देखने को मिलेंगे, अगर आपको कोई भी question है, आप comment में comment कर सकते हैं, मैं उसका reply करूँगा, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को subscribe करें, वीडियो को like करें, bell icon प्रेस करना ना भ tool है, जिससे आपको time to time notification मिलती रहे, thanks for watching.